हे एवरीवन वेलकम बैक टू दीपा के विंजन चैनल आप लोग देखती समझ गए होंगे कि आज मैं बनाने वाली हूँ अर्बी के पत्ते की बहुत ही मज़िदार सबजी और पकॉरा दोनों बनाऊंगी और ये मैं बना रही हूँ बीना अनियन और गार्लिक के सबसे पहले मैं आप लोग को पत्त दिखा दे रही हूँ तो यहाँ पर मैंने छोटे बड़े मिला कर कम से कम दस पत्ते लिये थे और ये लाल डंटल वाला पत्तल है इससे मूँ में खुझली नहीं होता है आप बीना इसमें खटाई डाले भी इसे आराम से बना सकते हैं तो स पत्तों को मैंने आदा घंटा पहले ही धोके रख दिया है इसका जो पानी है वो बिलकुल सुक चुका है अब मैं आप लोग को मसाला दिखा दे रही हूं तो यहाँ पर मैंने दो चमच लिया है दोनों मिक्स करके सरसो आपको एक सरसो भी लेक सकते हैं साथ में लिया है चा यदि आप लहसन बाला सब्जी बनाना चाह रहे हैं तो इसमें 10-12 कलिया लहसन का डाल दे मसालों के साथ उसका भी एक पेस्त तया कर ले मसालों को मैंने निकाल कर एक अलग बर्दर में रख दिया है मसालों को पीछने के बाद सेम मिक्सी जार में मैं डाल रही हूँ फूला हुआ चावल चावल को मैंने सूबर में ही फूला के रख दिया था तो ये अची तरह से सोक हो गया है इसका भी एक फाइन पेस्त तयार कर लेंगे और डाल देंगे मसालों के साथ मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स किया है अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चमच अमचूर पाउडर और आदी चुटी चमच हल्दी पाउडर थोड़ा सा मैंने इसमें तिल डाला है और एक चुटकी ही मसालों को अच्छी तरह से पहले मैंने मिक्स किया है अब मैं इसे दो भाग में बाट रही हूँ तो मैंने एक इसे प्लेट में रख दिया है और एक मैं बाल में रख रही हूँ तो इस मसालों का यूज मैं ग्रेवी के लिए करूँगी और जो यहाँ पे मसाला है इसमें मैं डाल रही हूं तीन बड़ा चमच बेसन बेसन को अच्छी तरह से मैंने मिक्स किया है मसालों के साथ अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार नमक के बाद मुझे थोड़ा हल्दी और अमचूर पाउडर कम लग रहा था तो मैंने दोनों एक एक चमच बढ़ा के डाला है मसालों का चितरे से मिक्स किया है और ये इस परकार से ठीक एक पेस तया कर लेना है इधर मैं पानी को गरम होने के लिए रग दे रही हूं पत्ते के उपर जो हार्ड स्टेम है उसे भी चागो की मदद से आराम से आप निकाल सकते हैं इसे निकालने के बाद पत्तों को तया कर ले और ये काफी आराम से निकल जाता है इसे निकालने का एक फैदा ये है कि आप जब रूल करेंगे तो ये काफी आराम से रूल होगा और दूसरा जब आप मसालों को spread करेंगे तो मसाले evenly चारों तरफ spread हो जाएगा तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ले रहे हूँ एक बड़ा वाला पत्ता एक बड़ा पत्ता सबसे नीचे रखें उसके उपर थोड़ा थोड़ा मसालों का paste लगा दें यह मैं बिना अनियन और गार्ली के ही बना रही हूँ पर स्वाद में यकिन मानी काफी अच्छा बनता है तो यदि आप बिना अनियन और गार्ली का बनाना चाहते हों तो आप इस प्रोसेस से जरूर बनाएंगे काफी अच्छा बनेगा अब एक दूसरे पते को इसके उपर रख दे अपोजिट साइड में रखें उसके उपर भी थोड़ा थोड़ा मसालों का पेस्ट स्प्रेड कर दें इसके उपर छोटे वाले पते रखें और जितना पता है उसको आप बराबर भाग में पाट लें उसके अनुसार आप इसे रोल तयार कर लें किनारी को पहले मैंने उपर की तरफ फोल्ड किया है उसके उपर भी थोड़ा सा मसाला लगाया है उसके उपर धीरे धीरे रोल करते हुए इस प्रकार से मैंने पत्तो का एक रोल तयार कर लिया है पत्ते काफी आराम से रोल हो जाते हैं और जो किनारे वाले भाग हैं उसे अंदर की तरफ टक कर दें तो इस परकार से मैंने पत्तों को अंदर की तरफ टक किया है और ये कुछ इस परकार से बन कर तयार है इसे लास्ट में एक बर अच्छी तरह से रोल कर दे और इसे हम साइड में रख देते हैं जब तक हम दूसरा पता भी इसी परकार से फोल्ड करके त्यार कर लेंगे टोटल मेरे परस दस पते थे और पंच-पंच पत्तों का मैंने 2 रोल त्यार किया है तो दूसरे रोल को मैं इस प्रकार से स्क्वाइर में फोल्ड कर रही हूँ ताकि मैं इसका पकोड़ा बना सकूँ तो आप अपने चोईस के अनुसार इसे राउंड या फिर स्क्वाइर में फोल्ड कर सकते हैं तो यहाँ पर 5-5 पतो का मैंने 2 रोल तैयार किया है अब हम चलते हैं चूले के तरफ तो यहाँ पर मैंने प्याहणी को पहले से गरम होने के लिए रख दिया था पानी अच्छी तरह से गरम हो गया था मैंने इसको उपर एक जाली वाला थाली रखा है और इसके उपर मैं पत्तो का रोल रख दूंगी तो ये आराम से स्टीम हो जाएगा यदि आपके पास जाली वाला प्लेट नहीं है तो आपी स्टील किसी छन्नी में भी इससे स्टीम कर सकते हैं जब तक मैं पकोड़ा के लिए जो बैटर है उसे त्यार कर ले रही हूँ एक बॉल में मैंने लिया दो बड़ा चमच बेसन, दो चोटा चमच चावल काटा, आदी चोटी चमच हल्दी पाउडर और एक चुटकी हिंग और ग्रेवी के लिए जो मैंने मसाला त्यार किया था, उस मसाला से भी एक चमच मैंने इस बैटर में मिक्स किया है पानी डाल कर इसका एक ठीक बैटर त्यार किया है, नमक डाल दे स्वाद अनुसार सबको चीदर से मिक्स करें और इसे 5-6 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दे, तो पकोड़ा के लिए जो बैटर है वो बन कर तयार है, आप कंसिस्टेंसी आप अपने अनुसार एड़जस्ट कर सकते हैं थोरा सा नमक टेस्ट कर ले, उसके बाद इसे रख दे 5 मिनट के लिए रेस्ट पे जब तक हम ग्रेवी तयार कर लेंगे तो यहाँ पर एक कराही को मैंने गरम किया है, उसमें डाला है दो बड़े चमच सरसो का तेल साथ में डाला है तो एक चुटकी हींग, आधी चोटी चमच मेथी डाना और आधी चोटी चमच सरसो मसालो को अब तेल में डाले और अच्छी तरह से इसे फ्राई कर लें, यहाँ पर मैंने डाला है एक चमच धन्या पाउडर, आधी चोटी चमच हल्दी पाउडर, मसालो को अच्छी तरह से मिलाते हुए भूने मसालों को भूनते समय ही मैंने एक चमच इसमें बेसन डाला था ताकि ग्रेवी जो है वो थोड़ी थीक बने अब मैं इसमें एक टमाटर का पेश डाल रही हूँ सबको अच्छी तरह से मिक्स किया है बेसन डालने से जो ग्रेवी होगा वो थोड़ा थीक तयार होगा और इसे मसालों के साथ जब भूनेंगे तो बेसन का जो कच्छापन है वो निकल जाएगा इधर मैंने पत्तो को भी एक बार चेक किया है तो पत्तो का जो रोल है वो काफी अच्छी तरह से स्टीम हो गया था मैंने यहाँ पे तूथ पिक लगा कर चेक किया है बिलकुल क्लीन निकल रहा है अब यहाँ पर गैस का फिलिम बन कर दे और पत्तो का जो रोल है उसे ठंडा होने के लिए रख दे इसे पहले बार मैं स्टीम करके बना रही हूँ वैसे जितने बार भी मैंने पकोड़ा बनाया है वो बिना स्टीम किये ही बनाई हूँ और काफी अच्छी बनती है मैं कभी उसकी भी रेश्पी आप लोगे साथ शेयर करूँगी पत्तो का रोल जो है वो ठंडा हो चुका था अब आप इसे छोटे बड़े मंचाहे शिप में काट ले थंडा होने के बाद ये काफी आराम से कट जाता है तो मैंने टोटल इसमें एक रोल में सेवन पीस काट कर तयार किया था यदि पतला पतला काटेंगे तो ये ज़्यादा तयार होगा पर मैंने थोड़ा सा मोटा रखा है और अंदर से आपको दिखा रही हूँ बहुत अच्छी तरह से जालीदार बना है तो जब आप इसे ग्रेवी में डालेंगे तो ग्रेवी का जो रस है वो अंदर तक जाएगा तो यहाँ पर जो दूसरा वाला भी रोल है उसे मैं पकोड़ा के लिए तयार की थी तो इसे मैंने थोड़ा सा स्क्वाइर स्क्वाइर सेप में काटा है जिसे देखने में काफी के अच्छा लगता है तो आल्मॉर्ट सारी तयारिया हो गई है और इदर ग्रेवी भी तैयार हो गया था ग्रेवी से काफी अची खुश्बु आ रही थी और यह काफी तरह से भून गया था अब मैंने इसमें थोड़ा सा गरम पानी डाला है और इसे अची तरह से मिक्स कि जो ग्रेवी होगा वो बिल्कुल स्मूथ तयार होगा तो अब मैं इसमें कवर लगा कर इसे बॉल आने तक कुप करूंगी गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीटियम रखा था धकन हटा आने के पाद इसे मैंने चेक किया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रीमी और साइन ग् कर रही हूं आप बीना फ्राइ किये भी इसे ग्रेवी में आड़ कर सकते हैं पर इस तरह से सैलो फ्राइ करेंगे तो काफी अच्छा एक स्वाद आएगा इसे तीनो चारो तरफ से पलट पलट कर अच्छी तरह से फ्राइब कर ले और यह बहुत कम तिल में ही फ्राइब हो सब्ते की रोल को मैंने डाला है ग्रेवी में हमारे तरफ इस सब्जी को कहते हैं रिकवर्च आपके तरफ किस नाम से जानते हैं आप ज़रूर बताएगा कॉमेंट बॉक्स में मैंने ढखकन लगाया है और इसे बिल्कुल लो फ्लिम पर छोड़ दिया था मुझे थोड़ा थोड़ा सा इसमें पानी एड़ हो सकता था पर मुझे इसी तरह से पसंद था इसलिए मैंने थोड़ा थिकी रखा है उसमें मैंने पत्तों को डिप किया है और इसे थोड़े से तेल में डाल दिया है और डिप प्राई कर रही हूं अर्वी के पत्तों के यह जो पकॉरे हैं आप इसे तवा पे बिल्कुल कम तेल में भी बना कर त्यार कर सकते हैं और कलर तो कितना चाय है बिल्कुल गुल्डन कलर आया है तो चलिए अब इसे सर्ब करते हैं तो इस पकोड़े को आप गरमा गरम चाय के साथ भी खा सकते हैं और जो सबजी है इसके साथ आप रोटी या चावल खा सकते हैं बहुत अच्छी लगती है तो आपको ये रेस्पी कैसे लगी? कॉमेंट बॉक्स में बताइएगा यदि मेरी रेस्पी अच्छी लगती हो तो इसे जादा से जादा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ सेर कीजिए यदि चैनल पे नए है तो चैनल को सबस्काइब कर लीजिए मेरी कोसिस रहती है कि मैं आप लोग को एक हिल्दी और इजी रेस्पी शेयर करूँ तो चलिए मिलती हूँ एक और नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई टेक केर कीप वाचिंग